हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। आज हम देखने वाले हैं lcm और hcf निकालने की ट्रिक्स। मतलब lcm hcf निकालना तो आता है आपको, लेकिन lcm hcf में कहीं ना कहीं टाइम लगता है, है ना। कभी क्या होता है, भिन्नों का जोड़ होता है, भिन्नों के जोड़ में हमें या घटाना भी होता है, तो उसमें क्या होता है, हरों का lcm निकालना होता है, टाइम लगता है। टाइम लगना नहीं चाहिए। कभी-कभी ऐसे lcm होते हैं जिनको देखते ही आप निकाल लोगे। तो आज सारी ट्रिक्स की बात करेंगे। यहाँ पर टाइप वन, टाइप टू और एक मास्टर ट्रिक बताने वाला हूं आपको कि कोई भी नंबर हो फटाफट lcm कैसे निकालते हैं। तो तैयार हो जाइए जल्दी से और एक छोटी सी बात करेंगे, उसके बाद स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। जैसा कि आपको पता है, मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती है के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी दोस्त, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब कि इसके लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह कुछ नहीं करना पड़ता है। ये क्लासेज बिल्कुल फ्री हैं, यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, इनको देखिए, इनसे ज़बरदस्त तैयारी कीजिए। इसके साथ ही अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए ई नोट्स और ई बुक्स ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आइए देखते हैं क्या शानदार ट्रिक्स हैं आज की। सबसे पहले टाइप वन। टाइप वन का मतलब क्या है, ध्यान से देखेंगे। यहाँ पर हमें पहले lcm सीखते हैं। पहले हम क्या सीखेंगे, lcm कैसे निकालते हैं, है ना। अब यहाँ पर पहला जो नंबर है, पहला जो क्वेश्चन है, चार, बारह, अड़तालीस और छियानवे, इनका आपको निकालना है lcm। सबसे पहले पकड़ लो बड़ी संख्या। सबसे पहले दोस्त क्या पकड़ लिया, बड़ी संख्या क्या है, छियानवे। छियानवे के जस्ट पीछे वाला नंबर लो, मतलब इससे छोटी वाली संख्या अड़तालीस। क्या अड़तालीस जो छियानवे है वो अड़तालीस से विभाजित होता है? तो हाँ सर, अड़तालीस दूना होता है छियानवे। ठीक है सर, इतना बड़ा पहाड़ा नहीं आता, कैसे करेंगे? कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वो सारी चीजें आपको मास्टर ट्रिक में मिल जाएंगी। अभी जो सबसे लास्ट में बताऊंगा, अभी जो बता रहा हूं ये मानकर कि आपको पहाड़ा आता है, नहीं आता तो मास्टर ट्रिक जो लास्ट में बताऊंगा उसमें आप इजीली इसको भी कर पाओगे, पहाड़ा नहीं आता तो भी। तो 48 के पहाड़े में 48 दूना छियानवे होता है, मतलब इससे मतलब नहीं रखना है हमें। 12 के पहाड़े में छियानवे आता है क्या? बारह बट्टे छियानवे होता है, इससे भी मतलब नहीं रखना है। चार के पहाड़े में चौबीस चौका छियानवे होता है, मतलब ये जो छियानवे है सबके पहाड़े में आ रहा है। जो सबसे बड़ा नंबर होगा दोस्त, अगर वो सबके पहाड़े में आएगा तो इसका lcm भी वही हो जाएगा। मतलब यहां पर lcm क्या होने वाला है, 96। एक छोटा सा नंबर हम और सीखते हैं, जैसे दो, दस और बीस का lcm पूछ लिया, देखते ही बता दो कि इसका lcm 20 होने वाला है। इसका lcm क्या होने वाला है, 20 होने वाला है। आगे बात समझ में, क्यों? क्योंकि 10 के पहाड़े में भी 20 आता है, दो के पहाड़े में भी 20 आता है, काम खत्म।
दूसरे वाले का lcm क्या होगा? छत्तीस दूना बहत्तर होता है, मतलब बहत्तर छत्तीस से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। छत्तीस के पहाड़े में बहत्तर आता है, काम हो गया। बारह के पहाड़े में भी बहत्तर आता है, बारह छक बहत्तर, मतलब इसका lcm क्या होने वाला है? बहत्तर। याद रखना आपको सबसे बड़ी संख्या पकड़नी है। यहां पर सबसे बड़ी संख्या अड़तालीस है, सोलह तिया अड़तालीस होता है, आठ दूना आठ छक अड़तालीस होता है, मतलब कि इसका lcm कितना हो जाएगा? अड़तालीस। आपने टाइप वन में क्या देखा कि अगर सबसे बड़ी संख्या बाकी छोटी संख्याओं से विभाजित होती है तो जो सबसे बड़ी संख्या होती है वही आपका lcm हो जाएगा। क्लियर है lcm? अभी वो भी बताऊंगा जब विभाजित नहीं होगा, सब कुछ लेके आया हूं, टेंशन नहीं लेने का, हर एक क्वेश्चन कर लोगे, एक एक करके देखेंगे। इस टाइप का सवाल अब हो जाएगा आपसे। अगर मैं आपसे पूछूं कि पांच, पंद्रह और तीस, इसका lcm क्या होगा, जल्दी से कमेंट में फेंक के मारो इसको, जल्दी से अभी इसी वक्त कमेंट में बता दो कि इसका lcm क्या होगा, बिना कॉपी पेन उठाए दोस्त। आज की क्लास में कॉपी पेन नहीं लेना है, मैं हमेशा हर क्लास में बोलता हूं ना, कॉपी पेन लेकर ही बैठना है, आज नहीं, आज ऐसे ही आंसर आने चाहिए, है ना। मास्टर ट्रिक के लिए थोड़ा बहुत कॉपी पेन की जरूरत पड़ सकती है। चीजें क्लियर हैं। HCF सीखें, इसका HCF कैसे निकालना है, इसका बिल्कुल उल्टा नियम। lcm में आपने देखा हम बड़ी संख्या ले रहे हैं, इसी प्रकार से HCF में हम छोटी संख्या लेंगे। इसमें सबसे छोटी संख्या चार है। अब आप देखेंगे कि क्या चार सबको विभाजित कर रहा है, इसको भी डिवाइड कर रहा है पूरा पूरा, चार तिया बारह, इसको भी, इसको भी चार से काटोगे ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, मिस, मतलब इसका HCF क्या हो जाएगा दोस्त, चार हो जाएगा। जैसे मैं अगर आपसे पूछता हूं पांच और पंद्रह का HCF क्या होगा, तो आप बताएंगे कि पांच जो है सबसे छोटा नंबर है और पांच के पहाड़े में जो है वो पंद्रह आता है कितनी बार, तीन बार, तो इसका HCF हो जाएगा दोस्त सबसे छोटा नंबर पांच। क्लियर है बात, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत बढ़िया। यहां देखो, यहां पर HCF बारह हो जाएगा, है ना, यहां पर HCF कितना हो जाएगा दोस्त, बारह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बारह तिया छत्तीस और बारह छक बहत्तर, ये बारह से दोनों संख्याएं कट रही हैं। यहां भी आठ हो जाएगा क्योंकि आठ से ये दोनों संख्याएं बाकी की कट रही हैं। तो ये क्लियर हो गया कि lcm में सबसे बड़ा नंबर लेकर चेक करना है और lcm सॉरी lcm में सबसे बड़ा नंबर लेकर चेक करना है और HCF में बिल्कुल छोटा वाला नंबर लेकर चेक करना है। क्लियर बात, आगे बढ़े। अब हम देखते हैं type two. Type two, type two नहीं आया, आ जाएगा, टेंशन क्यों लेना, ये रहा। अब जब बड़ी संख्या आप पकड़ोगे ना तो देखोगे कि अभी तक क्या हो रहा था, ये बड़ी संख्या इसके पहाड़े में भी आ रही थी, इसके पहाड़े में भी आ रही थी और वही lcm हो रहा था। लेकिन यहां पर गड़बड़ है, ये सत्रह जो है ये तो अभाज्य है, ये अभाज्य है, मतलब ये तो किसी के पहाड़े में नहीं आ रहा, तो इसको पकड़ लो। बचा कौन, ये। इसमें पहला वाला नियम लगाना, इन दोनों का lcm निकालने में पहला वाला नियम, ये बड़ी संख्या है, ये सोलह बड़ी संख्या है और आठ के पहाड़े में आ रहा है, तो आठ को उड़ा दो, आठ से कोई मतलब नहीं। अब जो सत्रह को हमने किनारे किया था उसमें सोलह से गुणा कर देंगे और इसका lcm आ जाएगा। आ रही बात समझ में? सोलह सत्ते कितना हो गया, एक सौ बारह, हाँ, और सोलह करने में सोलह और ग्यारह कितना हो गया, सत्ताईस। इसका lcm आ चुका है कितना, दो सौ बहत्तर। आइए यहां समझते हैं दूसरे वाले टॉपिक में, दूसरे वाले क्वेश्चन में। इसमें क्या है, इक्कीस, इक्कीस के पहाड़े में ये दोनों तो नहीं आ रहे हैं, है ना, ये दोनों इक्कीस के पहाड़े में नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, तो इक्कीस को लिख लिया। अब इन दोनों में डील करो जल्दी से। बीस, बीस, बीस क्या है, क्या चार के पहाड़े में आता है? आता है, तो चार को उड़ा दिया, इसमें बीस से गुणा कर देंगे, कितना आ गया, चार सौ बीस। तो इसका lcm कितना हो गया दोस्त, चार सौ बीस। यहां पर पंद्रह क्या आठ के पहाड़े में आता है? नहीं आता सर, पंद्रह को अलग ले लो। अब आठ और दो को देखेंगे तो दो के पहाड़े में आठ आता है, तो दो को उड़ा दो, आठ को यहां गुणा कर दो, पंद्रह और आठ को गुणा करेंगे, आठ पंजे चालीस और आठ का नौ में आठ और चार बारह, एक सौ बीस इसका lcm हो जाएगा। समझ में आई चीजें? अब जो भी चीजें आपको समझ में आई हैं या जो भी चीजें आपको समझ में नहीं आई हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मास्टर ट्रिक जब आपको कराऊंगा अभी, उसमें सब कुछ क्रिस्टल क्लियर होने वाला है। मतलब दुनिया का कोई भी नंबर दे दे, मास्टर ट्रिक से आप कर दोगे। तो आपके लिए ये पेश है मास्टर ट्रिक। इसमें देखते हैं इसमें क्या दिमाग लगाएंगे। मतलब कोई भी lcm पूछे मास्टर ट्रिक से हो ही जाना है। सबसे बड़ा नंबर पकड़ लेना है, सबसे बड़ा नंबर पकड़ लेना है बहत्तर। ठीक है, दो तीन तरीके बताऊंगा, समझना बिल्कुल ध्यान से। ठीक है, फास्ट कैलकुलेशन करना है तो सीखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, अपने आप से नहीं होगा, अपने आप से नहीं होगा। अब जैसा कि मुझे पता है कि चौबीस के पहाड़े में बहत्तर आता है, चौबीस तिया बहत्तर। अगर आपको भी पता है तो चौबीस को काट दो, लेकिन आपको नहीं पता है, मुझे नहीं पता सर। क्या पता है आपको बारह में क्या पता है, बहत्तर में आपको ये पता है सर कि ये बहत्तर का अच्छा ऐसे करके HCF निकाल, lcm निकालेंगे तो टाइम लगेगा ना आपको, टाइम लगेगा इसमें। तो एक काम करते हैं, क्या आपको इतना पता है कि बारह छक बहत्तर होता है? इतना पता होगा ना कि बारह छक बहत्तर होता है? सर नहीं पता। अरे ये तो पता होगा आठ नौ बहत्तर होता है, कुछ भी लिख लो जैसे भी आए आपको। चौबीस तिया बहत्तर होता है, नहीं आता सर। बारह छक बहत्तर आता है, मुझे बारह का पहाड़ा नहीं आता।
निकम्मे। आठ नवा बहत्तर होता है, हाँ सर ये आता है, दस तक तो सबको आता है, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं है, बहुत बढ़िया। चौबीस, ये देखो चौबीस, क्या चौबीस आपको इनमें मिल रहा है? सर आठ त्रिक चौबीस होता है, आठ तो मिल गया और इसमें से तीन मिल जाएगा, क्योंकि नौ को हम क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे तीन, तो आठ त्रिक चौबीस मतलब इसके गुणनखंड में चौबीस मिल रहा है, चौबीस को उड़ा दो। अट्ठारह, सर नौ दूना अट्ठारह होता है, नौ तो मिल गया, क्या इसके पास दो मिल रहा है क्या? तो यहां पर हम लिख सकते हैं इसको दो गुणे दो गुणे दो। सर नौ भी मिल गया, दो भी मिल गया, इसको भी उड़ा दो। क्या आठ मिल रहा है? आठ मिल रहा है सर, इसको उड़ा दो। मतलब ये सब कुछ मिल रहा है, तो इसका lcm आपका क्या हो जाएगा दोस्त, बहत्तर हो जाएगा। ठीक है, यहां पर कुछ लोगों को समझ में आया होगा और कुछ लोगों को अभी भी डाउट होगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इसीलिए मैं ज्यादा क्वेश्चन लेकर आया हूं कि स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर हो जाएंगी चीजें। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा टाइम लगेगा, जब आप स्टार्टिंग में इस हिसाब से lcm निकालेंगे हो सकता है टाइम लगे, लेकिन जैसे ही आप 10-15 क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस कर लेंगे ना, बिल्कुल बढ़िया से कर पाएंगे। क्लियर है बात? तो बढ़ते हैं इसके सेकंड क्वेश्चन पे, देखते हैं इसमें सबसे बड़ी संख्या उठा लिया 40। सर 40 को हम लिखना चाहते हैं आठ पंजे चालीस, कुछ भी लिख लो जो भी आपको आता है, दस चौका चालीस, जो भी मन करे। ठीक है, इसको और तोड़ लो और मजा आ जाएगा, जल्दी हो जाएगा। आठ को लिख सकते हैं दो दूना चार दूना आठ, और पांच को लिख सकते हैं ये, इतना लिख लिया। चालीस का काम हो गया। छत्तीस, इसमें छत्तीस ढूंढना, छत्तीस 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 होता है सर चार नवा छत्तीस, चार मिल गया, ये रहा चार, दो दूना चार, चार मिल चुका है आपको। नौ, नौ होता है तीन गुणे तीन, क्या इसमें तीन गुणे तीन मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, तो इसमें हम नौ लिख लेंगे, मतलब नौ की जगह तीन गुणे तीन। देखो जो छत्तीस था, छत्तीस को मैंने ऐसा लिख दिया, फिर हमने देखा कि चार तो मिल गया यहां पर, चार तो यहां पर मिल गया, दो गुणे दो चार। क्या नहीं मिल रहा है सर? नौ नहीं मिल रहा, तो नौ को यहां पर उठाकर लिख लिया तीन गुणे तीन। क्लियर है? जो नहीं मिलेगा इसमें लिख लिखते हुए चले जाना है, जो चीज नहीं मिलेगी इसमें आती चली जाएगी, जो चीज मिल जाएगी उसको नहीं लिखेंगे। जैसे यहां पर चार मिल गया था तो चार को नहीं लिखा, चार यहां पर मिल गया था, नौ नहीं मिला था तो नौ को लिख लिया तीन गुणे तीन। क्लियर है बात? ठीक है, इसका भी काम हो गया। अब सत्ताईस को पकड़ना, सत्ताईस क्या होता है सर? सत्ताईस होता है नौ त्रिक सत्ताईस, तो नौ तो ये रहा, एक तीन की कमी है, एक तीन लगा दिया, सत्ताईस भी मिल गया। क्लियर है बातें? अब अट्ठारह, सर नौ दूना अट्ठारह, ये मिल गया नौ, तीन त्रिक का नौ, और ये मिल गया दो, अट्ठारह मिल चुका है। अब इनको गुणा करेंगे आपका lcm आ जाएगा। इतना टाइम जब आप खुद से प्रैक्टिस कर लेंगे, अभी मुझे आपको समझाना नहीं होता तो मैं फटाफट करता, है ना, लेकिन मुझे तो समझाना है आपको, आपको दोस्त इस पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। जब आप इन फ्यूचर आगे चल के, अभी आप छठी सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं क्लास में होंगे, आगे चल के जब आप यूपीएससी की तैयारी करेंगे, एसएससी की तैयारी करेंगे, तो वहां पर ये सारे मेथड आपको सिखाए जाते हैं। तो सर वहीं सीख लेंगे ना, अभी क्यों सीखना? अभी से सीखो, अभी से सीखो। क्यों? क्योंकि अभी से सीखोगे तो आपके सोचने की जो क्षमता है ना वो बढ़ जाएगी। क्या होता है, हमें चीजें बारहवीं क्लास के बाद पढ़ाई जाती हैं जो नहीं पढ़ाई जानी चाहिए। इतना लेट नहीं, अभी से सीखना है। अभी से सीखोगे तो समझ पाओगे कि इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, खुद ही समझ जाओगे ऐसा क्यों करते हैं, सब कुछ खुद समझना है। लेकिन जब करना स्टार्ट करेंगे तब मजा आएगा, है ना, तब आपकी जो सोच है वो डेवलप होगी। अभी क्या है, एक नियम बता दिया गया उसी पे रटते हुए चले जा रहे हैं, ऐसे मजा नहीं आएगा दोस्त। आ रही बात समझ में? इन सबको गुणा करके देखते हैं, दो दूना चार, दूना आठ, पंजे चालीस, चालीस यहां तक हो गया, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस यहां तक हो गया, शून्य लगा दिया, चार से इन दोनों में गुणा करेंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस, आठ दो चार दूना आठ, आठ दो दस, एक हजार अस्सी आ चुका है। ठीक है, तो जब आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे फटाफट होगा, है ना। आइए और प्रैक्टिस करते हैं, और प्रैक्टिस करते हैं दोस्त। तीसरे क्वेश्चन को, सबसे बड़ा नंबर ये रहा छप्पन, छप्पन को सर सात बटे छप्पन लिख दो ना, सात गुणे आठ, और आठ को और तोड़ दो, तो छप्पन को मैंने लिख दिया ये, ये छप्पन है, ये छप्पन है। अब ध्यान से दूसरा नंबर पकड़ो, बयालीस। बयालीस में होता है सात गुणे छह। क्या होता है बयालीस में? आपके मन में ये सब आना चाहिए, सात गुणे छह, मन में आ गया सात गुणे छह, सात तो हमारे पास है, सात तो हमारे पास है पहले से ही, छह नहीं है सर, छह नहीं है, छह होता है दो गुणे तीन, छह होता है सर दो गुणे तीन, दो तो हमारे पास है, तीन नहीं है, तीन यहां भी नहीं है, तो तीन को लिख देंगे। जो नहीं है दोस्त उसी को लिखना है, जो नहीं है उसी को लिखना है। चौबीस को पकड़ो, चौबीस सर होता है आठ गुणे तीन, आठ त्रिक चौबीस। ये देखो यहां से यहां तक चौबीस मिल जाएगा आपको, दो दूना चार दूना आठ, ये आठ मिल गया, ये तीन मिल गया, मतलब चौबीस का काम हो चुका है, ये पहले से ही यहां मिल चुका है हमें। अब हम तीस को पकड़ते हैं। तीस क्या होता है सर? दस तिया तीस लिख लो, तीन तो मिल चुका है, तीन तो मिल चुका है सर। दस को हम लिख सकते हैं दो गुणे पांच, दो हमें मिल चुका है, पांच यहां पर नहीं है तो पांच हमें यहां पर लिखना पड़ेगा। बस इनको गुणा कर देंगे, आपका lcm आ जाएगा। इस पे प्रैक्टिस जितना कर लोगे उतनी जल्दी कर लोगे, मतलब इस तरह के सवालों में आपको 20 सेकंड से ज्यादा नहीं लगेगा, है ना। प्रैक्टिस कर लेंगे तो 15 से 20 सेकंड बहुत है, फटाफट होता है। कब फटाफट कर पाएंगे? जब आपको टेबल बहुत अच्छे से लर्न होगी, जब आपको जितना अच्छा पहाड़ा याद है, पहाड़ा वैसे 20 तक याद रहे तो ठीक है, लेकिन मतलब एक बेहतरीन लेवल की अगर कैलकुलेशन स्पीड बढ़ानी है बहुत ही जबरदस्त, तो 30 या तो मेरे कहने पे मान लो तो 40 तक आपको पहाड़ा याद होना चाहिए, लेकिन 20 तक तो कंपलसरी है, 20 तक तो सभी को याद होना चाहिए। आ रही है बात समझ में?
इनको गुणा कर लो, आंसर बताओ जल्दी से। सर दो दूना चार दूना आठ, आठ पंजे चालीस, चालीस तिया एक सौ बीस और बारह सते बारह छक बहत्तर, बारह सते चौरासी, आठ सौ चालीस आ जाएगा। आ रही बात समझ में? कैसे गुणा कर दिया, आओ देखते हैं। मुझे पता था ये आठ होगा, ये पांच होगा, आठ पंजे चालीस हो गया, चार और तीन को गुणा किया बारह और एक शून्य लगा दिया तो एक सौ बीस हो गया। एक सौ बीस का शून्य मैं भूल गया और बारह को सात से गुणा किया चौरासी और बाद में शून्य लगा दिया आठ सौ चालीस। करने से होगा वो दोस्त, इसको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना, कोई जादू नहीं है। जितना प्रैक्टिस करोगे, जितना पेन चलाओगे, अपने आप चीजें आएंगी। ठीक है, समझ में अब तो आने लगा होगा कि मास्टर ट्रिक में बताना क्या चाह रहा हूं। आइए आखिरी सवाल देखते हैं इसका। सर 77 सबसे बड़ा नंबर है, इसको पकड़ लिया और इसको लिख दिया सात गुणे ग्यारह। उसके बाद हमने पकड़ा सर 56 को, सात बटे छप्पन होता है, सात तो मिल गया, आठ नहीं मिला, और आठ होता है दो गुणे दो गुणे दो, इसके पास नहीं है, नहीं है तो लगा दो ना, आठ लिख दो, दो गुणे दो गुणे दो, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है। अब हमने पकड़ा बयालीस को, सर होता है छह सत्ते बयालीस, सात सर वहां पर है, सर छह को हम लिख सकते हैं दो गुणे तीन, सर दो वहां पर है, तीन की कमी है, तीन यहां पर लगा दो। अच्छा, ये जो चीजें लिख रहा हूं ये आपके माइंड में चल रही हैं, ये लिख लिखना है मुझे क्यों पड़ रहा है, क्योंकि आपको समझ में आए, ये आपके माइंड में चल रही है। आ रही बात समझ में? सर छह को पकड़ो, छह होता है सर दो गुणे तीन, अपने पर दो भी है तीन भी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ रही बात समझ में? इनको गुणा करेंगे आंसर आएगा। कैसे सर? दो दूना चार दूना आठ, दो दूना चार दूना आठ और ग्यारह, अट्ठासी हो गया ये, सात और तीन इक्कीस हो गया, इक्कीस और अट्ठासी को गुणा कर लेंगे आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगर जल्दी से गुणा करना हो सर कैसे करेंगे इसको, अट्ठासी को बीस से गुणा करेंगे तो सत्रह सौ साठ आएगा, इसमें अट्ठासी जोड़ दो, आठ आठ से चौदह चार एक सात एक आठ, अट्ठारह सौ अड़तालीस आ जाएगा। कैसे किया ये, कैसे कर दिया सर? गुणा करना था आपने जोड़ना लिख दिया। मेरे माइंड में क्या कैलकुलेशन आई, मेरे माइंड में कैलकुलेशन आई कि ये 21 नहीं है ये 20 है। मैं अब यहाँ कैलकुलेशन लिख के दिखा रहा हूं जो मेरे माइंड में आई। मैंने अट्ठासी गुणे बीस किया, मैंने मन में ही अट्ठासी और दो का गुणा कर लिया कि दो अट्ठे सोलह को छह लिखना है और दो अट्ठे सोलह और एक सत्रह और ये वाला शून्य यहां लगा दिया, इतना कर दिया। बीस लिखा था, अट्ठासी गुणे बीस करने पर तो ये आया, एक बचा था तो अट्ठासी गुणे एक अट्ठासी आ गया, दोनों को जोड़ दिया इतना आ गया।
आ रही बात समझ में? इस हिसाब की कैलकुलेशन प्रैक्टिस, केवल प्रैक्टिस है दोस्त, कोई जादू नहीं है जो आपको मैं फटाफट सिखा दूंगा। मैं आपको ट्रिक्स बता सकता हूं कि ये सोचने का तरीका होना चाहिए। लेकिन अच्छा, जब स्टार्टिंग करोगे आप कि सर की तरह सॉल्व करना है, स्टार्टिंग में आपको दिक्कत होगी, स्टार्टिंग में आपका दिमाग बिल-, बिल्कुल हिल जाएगा, सर दर्द हो जाएगा कभी-कभी, है ना। लेकिन जब प्रैक्टिस करने लगेंगे, करने लगेंगे, होने लगेगा। और मैंने पहले भी बोला था, जो मैथ्स तेज करता है ना, वो सारे काम बढ़िया स्पीड में करता है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो इस तरह हमने lcm सीख लिया कि lcm निकालने की मास्टर ट्रिक क्या होगी। आ रही बात समझ में? तो I hope कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ चुकी होंगी। आइए lcm निका-, एक नंबर लिखते हैं रैंडमली, रैंडमली एक नंबर लिखते हैं और देखते हैं कि क्या हम जल्दी से LCM, lcm निकाल पाएंगे कि नहीं। नंबर लिख देता हूं मैं, अ, चौबीस, छत्तीस, चालीस और बहत्तर। बहत्तर ये नंबर लिख दिया। अब मैं बिना लिखे जो फालतू की चीजें लिख रहा था वो बिना लिखे, क्योंकि आपको समझ में आ चुका है। अब आपको एग्जाम में कैसे करना वो बता रहा हूं। बहत्तर आपके माइंड में आया, आठ नौ बहत्तर, आठ को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो और नौ, आठ नौ बहत्तर हो गया। नौ को लिख सकते हैं सर तीन गुणे तीन, ये बहत्तर हो गया, इसका काम खत्म। चालीस में मिल रहा है चार गुणे दस, चार तो ये मिल गया, दो गुणे दो और दस, दस में दो गुणे पाँच आएगा, एक दो मिल चुका है, पाँच की कमी यहाँ लगा दिया। तो देखो चालीस में मिल गया, दो दूना चार दूना आठ पंजे चालीस। छत्तीस में सर छः गुणे छः, तो दो गुणे तीन एक छः, दो गुणे तीन एक छः, छः छिया का छत्तीस, खत्म बात। सर चौबीस है, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, सब कुछ मिल गया, गुणा कर दो, दो दूना चार दूना आठ पंजे चालीस और ये नौ, चालीस नौ तीन सौ साठ आ गया, खत्म। समझ पाए कैसे हुआ? ऐसे करना है आपको, ठीक है। तो ये इस पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, मैंने पहले ही बोला बिना प्रैक्टिस के मजा नहीं आएगा। प्रैक्टिस कैसे करोगे? ये जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए हैं, पहले तो इन्हीं क्वेश्चंस को जो मैंने कराया आज स्टार्टिंग से अभी तक, इन्हीं क्वेश्चन को लेंगे, इनका lcm hcf निकालना सीखेंगे। जब इन पे आपका हाथ सेट हो जाएगा, फिर अपनी कोई भी बुक उठाओ, एनसीईआरटी उठा लो, कोई भी बुक उठा, बुक उठाओ, जो भी दिया हुआ है फटाफट ऐसे करने का ट्राई करेंगे। आ रही बात समझ में? अगर आप नौवीं दसवीं क्लास में हैं तो एग्जाम में इसको ट्राई नहीं करेंगे। एग्जाम में मतलब आपसे पूछ लिया कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा इसका लघुत्तम समापवर्त बताओ, तो वहां दोस्त ये मत लगा के आना, वहां जो आपको नियम सिखाया गया है, जो मैंने पढ़ाया वैसे करना है। ये नियम कब लगाना है, जैसे कि आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि तीन बटे आठ और एक बटे दो। अब यहाँ lcm निकालने नहीं बैठना है, देखना है आठ सबसे बड़ा नंबर, ये इसके पहाड़े में आता है, मतलब lcm आठ आएगा। ये हो गया तीन और दो चौका आठ, ऊपर हो गया चार, खत्म बात, सात बटे आठ। lcm निकालने नहीं बैठना है। जैसे आपसे पूछ लिया दो बटे पंद्रह धन तीन बटे बीस, देखना, एक एक ट्रिक बता रहा हूं, समझना हर चीज को। मैथ्स की कैलकुलेशन तेज करनी है तो चीजें देखनी पड़ेंगी, समझनी पड़ेंगी, उस पर प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा। पंद्रह और बीस का LCM, LCM निकालने नहीं बैठना आपको। सबसे बड़ा नंबर क्या है? बीस। जब दो संख्या हो तब क्या करना है बता रहा हूं। जब दो संख्याएं हो, अभी तक नहीं बताया ये, जब दो संख्याएं हो तब क्या करना है आपको। सबसे बड़ा नंबर क्या है? बीस। क्या पंद्रह के पहाड़े में बीस आता है? नहीं आता सर। अब बड़ा नंबर का पहाड़ा पढ़ो, बीस दूना चालीस, क्या पंद्रह के पहाड़े में चालीस आता है? नहीं आता सर। बीस तिया साठ, साठ जो नंबर है वो पंद्रह के भी पहाड़े में आ रहा है, बीस के भी पहाड़े में आ रहा है। अब पंद्रह चौका साठ, तो चार से इसको गुणा करेंगे आठ हो गया। बीस तिया साठ, तीन से इसको गुणा करेंगे नौ, आंसर आ गया सत्रह बटे साठ। समझ पा रहे हैं? मतलब बड़े नंबर का पहाड़ा पढ़ते रहो, बड़े नंबर का पहाड़ा पढ़ते रहेंगे जब छोटी संख्याएं होंगी। ये नियम क्यों बताया फिर? क्योंकि यहां बड़ी बड़ी संख्याएं हैं। बहत्तर का पहाड़ा नहीं आता आपको, चालीस का पहाड़ा आता है तो छत्तीस का नहीं आता, सत्ताईस का नहीं आता, छप्पन का पहाड़ा नहीं आता, सतहत्तर का पहाड़ा नहीं आता। तो इसके लिए मास्टर ट्रिक बताई गई है। सबका तरीका है, सबके सौ ट्रिक हैं, लेकिन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। तो दोस्त आपको समझ में आ चुका होगा कि LCM कैसे निकालने, HCF कैसे निकालें, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे और अपने प्यारे और बेहतरीन कमेंट्स करना हमेशा की तरह बिल्कुल नहीं भूलेंगे। एक छोटी सी बात और आज की क्लास समाप्त। जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध हैं। यहाँ cbse बोर्ड के साथ साथ हम अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कराते हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड की क्लासेज हैं। ये सारी क्लासेज बिल्कुल निःशुल्क हैं, इसके लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है। ये सभी क्लासेज यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, इनको देखिए, इनसे अपनी ज़बरदस्त तैयारी कीजिए और अपने एग्जाम में बिल्कुल बेहतरीन स्कोर कीजिए। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेज देख सकते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे फॉलो करेंगे और अपनी और ज़्यादा बेहतरीन तैयारी करने के लिए आपके लिए डिज़ाइन किया गया है ई नोट्स और ई बुक्स, तो इसको लेना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही था, अपना ध्यान रखेंगे। Thank you so much.